Pedicloryl syrup के बारे में आज हम जानेंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे pedicloryl syrup को किस कंडीशन में बच्चे को दिया जाता है, इसका मार्केट प्राइस क्या होता है, यह किस कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, इसको किस किस कंडीशन में यूज़ किया जाता है, इन सारी बातों को इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए बारी बारी से इन सारी बातों को जान लेते हैं। सबसे पहले अगर हम इसके कंपोजिशन की बात करें तो यह triclofos ओरल सॉल्यूशन होता है। और अगर हम इसके प्राइस की बात करें तो यह एक सौ बीस रुपये के मार्केट प्राइस पे तीस एम एल का जो सिरप है वो इजीली मार्केट में मिल जाता है। अगर हम इसके कंपनी की बात करें तो डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज के द्वारा जो है यह सिरप बनाया जाता है और डॉक्टर रेड्डी कंपनी काफ़ी बेहतरीन है। अगर हम इसके कंडीशन की बात करें तो अनिद्रा के कंडीशन में यानी कि बच्चे को नींद नहीं आता है तो इस कंडीशन में इस सिरप का यूज़ किया जाता है। या कभी-कभी क्या होता है कि आ, कोई जांच होना होता है बच्चा का जिसमें बच्चा जो है कोऑपरेट नहीं करता है, बच्चा सोता नहीं है, जिसके कारण जो है जांच में दिक्कत आता है, तो उस कंडीशन में भी इस सिरप का यूज़ किया जाता है ताकि बच्चे को नींद आ जाए, बच्चा सो जाए और उसका जांच जो है अच्छे तरीके से हो जाए, तो उस कंडीशन में भी इस सिरप का यूज किया जाता है। अगर हम इसके डोज की बात करें तो इस सिरप का जो है जो पीडियाट्रिक डॉक्टर होते हैं उनके सलाह पे ही इस सिरप को यूज करना है और जो पीडियाट्रिक डॉक्टर होते हैं वही इससे इसके डोज को कैलकुलेट करके बच्चे को देते हैं। लेकिन एक जो जनरली जो यूज़ किया जाता है जिस डोज को मैं बता देता हूँ तो वो zero point two M L पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से इस सिरप को दिया जाता है। यानी कि अगर बच्चे का वज़न जो है अगर दस के जी अगर बच्चे का वज़न होगा तो इसका जो डोज होगा वो दो एम एल इसका डोज हम दे सकते हैं। अगर बच्चे का वज़न जो है पाँच के जी है तो इसका डोज एक एम एल दे सकते हैं। यानी कि जो है बॉडी वेट के अनुसार जो इसको कैलकुलेट किया जाता है, यानी कि zero point two M L पर के जी बॉडी वेट के अनुसार इसका डोज जो है हम दे सकते हैं। अगर बच्चे को नींद नहीं आ रहा है या क्या होता है कि कभी-कभी चोट लग जाता है, चोट के कारण या किसी भी किसी भी प्रकार का दर्द होता है जिसके कारण जब बच्चा चिड़चिड़ा रहता है, बच्चे को नींद नहीं आता है, तो उस कंडीशन में इस सिरप का यूज़ किया जाता है। यानी कि यह सिरप जो है शॉर्ट टर्म sedative syrup है और इसको जब भी यूज करना है तो डॉक्टर के कंसल्ट पे ही इस सिरप का यूज करना है। अगर हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो जनरली इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं देखने को मिलता है, लेकिन फिर भी अगर किसी बच्चे को इसका साइड इफ़ेक्ट होगा तो उसमें पेट में दर्द का होना, लूज मोशन, वोमिटिंग, वर्टाइगो, ये सब जो है इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकता है।